बच्चों, मैं Vidya Sagar Prasad UHS Honhey. आज हम लोग class-7 में मुगल साम्राज्य के बारे में चर्चा करेंगे, Akbar Mahan के बारे में। तो बच्चों, कल हम लोग हुमायूं के बारे में चर्चा किए थे। उनका पुत्र अकबर जो 1556 से 1605 ईस्वी तक राज्य किए, लगभग 49 वर्षों तक अकबर भारत में शासन किए। तो आइए हम लोग देखते हैं इनका परिचय। तो अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 ईस्वी में अमरकोट के सिंध, वर्तमान में पाकिस्तान है। इनका वास्तविक नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था। इनका राज्याभिषेक 1556 ईस्वी में 14 फरवरी 1556 ईस्वी में हुआ था। इनका संतान देखेंगे, जहांगीर के अतिरिक्त 5 पुत्र और 7 पुत्रियां थे। अकबर द्वारा किए गए प्रमुख कार्य हैं तीर्थ यात्रा कर समाप्ति। 1563 ईस्वी में ये तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिए। जो टैक्स लिया जाता था लोगों से, जो पूर्व से चलते आ रहा था, उसको समाप्त कर बहुत ही महान कार्य किए। जजिया कर समाप्त, अकबर द्वारा ये जजिया कर समाप्त कर दिया गया 1564 ईस्वी में। इस तरह से ये दोनों करों को समाप्त करने से भारत में हिंदुओं की स्वतंत्रता का धार्मिक परिवर्तन किया गया। इबादत खाना की स्थापना 1575 ईस्वी में किया गया। इसको हम लोग आराधना गृह भी कहते हैं। इबादत खाना में सभी धर्मों के लोगों को आने की अनुमति दी गई और ये इबादत खाना की स्थापना 1575 ईस्वी में, इसमें फारसी, जैन, बौद्ध, हिंदू, मुस्लिम, इसमें सभी धर्म लोग आ करके अपनी आराधना करते थे। दीन इलाही की स्थापना 1582 ईस्वी में अकबर ने किए।
तो इस तरह से देखते हैं कि अकबर जैसे महान शासक सभी वर्गों के लोगों को एक सूत्र में बांधकर, चाहे सामाजिक हो, आर्थिक हो, धार्मिक हो, राजनीतिक हो, सभी क्षेत्रों में सामंजस्य स्थापित कर अच्छा काम किए। और अकबर का प्रमुख कार्य प्रजाहित के लिए कार्य था, इसलिए उनको महान शासक भी कहा जाता है। आइए हम लोग देखते हैं इनके प्रमुख युद्ध। पानीपत का दूसरा युद्ध 1556 ईस्वी में हुआ। 1556 ईस्वी में महज अकबर जब गद्दी पर बैठे थे उस समय उनका उम्र 13 वर्ष था। तो उनके संरक्षक बैरम खां थे। उन्होंने अकबर की ओर से बैरम खां और हेमू के बीच में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ और हेमू को पराजित किए। उसके बाद देखते हैं हम लोग हल्दी घाटी का युद्ध। ये 1576 ईस्वी में अकबर की ओर से राजा मान सिंह तथा महाराणा प्रताप की ओर से हकीम खां सूर ने कमान संभाली और इसमें अकबर की विजय हुई। बच्चों, अब हम देखते हैं अकबर की प्रशासनिक व्यवस्था में प्रधानमंत्री या वजीर ये मुतल्लक कहा जाता है। इनके मुख्य कार्य राज्य की सुरक्षा निश्चित करना था। दूसरा है मीर बख्शी, ये सेना व गुप्तचर विभाग का प्रमुख कार्य को देखते थे। तीसरा विभाग था उनका सदर उस सदर। इनका काम धार्मिक मामलों में राजा का सलाहकार होते थे। अकबर ने साहित्यिक विभागों में भी कुछ प्रमुख कार्य किए। सबसे पहले उन्होंने अनुवादक की स्थापना की, जिसमें अकबर ने संस्कृत, अरबी, यूनानी और तुर्की ग्रंथों का फारसी में अनुवाद करवाया। इनके मुख्य मंत्री कहिए या सलाहकार कहिए, उनके 9 रत्न थे। बीरबल, जो कि परम बुद्धिमान व्यक्ति थे। तानसेन, ये संगीत के महान सम्राट। अब्दुल रहीम खान खाना, राजा टोडरमल, जो जिसे हम लोग वित्त मंत्री कहते हैं।
मुल्ला और प्याजा अकबर के सलाहकार थे। मान से अकबर के प्रमुख सेनापति फायजी, जिसे राजकवि भी कहते हैं, अबुल फजल, जिन्हें इतिहासकार, दर्शन शास्त्र के प्रमुख ज्ञाता थे। इस तरह से इनके 9 रत्न थे जो उनके राज्य को सुशोभित करते थे। हर तरह का सलाह मशविरा इन्हीं नवरत्नों से लिया करते थे। तो बच्चों, आज हम लोग राजा अकबर के बारे में हम लोग देखें। अगले दिन हम लोग चर्चा करेंगे अकबर के पुत्र जहांगीर, जिसे हम लोग सलीम भी कहते हैं। तो आज का कक्षा हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।